Hello friends, welcome to my YouTube channel AV Academy. दोस्तों मैं हूं श्वेता और आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel AV Academy के साथ। दोस्तों आज का क्लास हमारा ज्योग्राफी का होगा। ज्योग्राफी के अंतर्गत आज हम लोग indian geography को पढ़ेंगे। indian geography में आज हम लोग कृषि agriculture के बारे में आज की क्लास में हम लोग जानेंगे। तो दोस्तों आज का क्लास इंपॉर्टेंट है, आप लोग क्लास को अंत तक देखिए, क्लास पूरा देखिए, तभी जाकर के हर एक पॉइंट आपको समझ में आएगा और आप एग्जामिनेशंस में अच्छा स्कोर कर सकते हैं। क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन किसी भी एग्जामिनेशन का उठाकर देखिए, कॉम्पिटेटिव एग्जाम का, और खासकर अभी जो bpscteacher वाला जो एग्जाम है उसके सेट को उठाकर देखिए, उसमें agriculture से रिलेटेड एक दो क्वेश्चन पूछता ही पूछता और पूछ ही रहा है। तो आप लोग इसीलिए इस क्लास को अच्छे से कीजिए और समझने की कोशिश कीजिए। और पिछले क्लास में हम लोगों ने भारत की नदी घाटी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना को पढ़ा। तो जिन लोगों ने पिछले क्लास को नहीं किया है उनके लिए मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक को डाल दूंगी ताकि आप लोग पिछले क्लास को अच्छे से कर सकें। तो चलिए आज के क्लास को शुरू करते हैं। कृषि agriculture. सबसे पहले हम लोग agriculture शब्द को जानेंगे, agriculture शब्द के बारे में पढ़ेंगे। agriculture, agriculture शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के दो शब्दों से हुई है। दोस्तों क्वेश्चन पूछ देता है, जैसे क्वेश्चन दे देगा agriculture शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है, ऑप्शन में लैटिन भाषा, ग्रीक भाषा, इस तरीके से दे देगा ऑप्शंस। तो आपका जवाब जो होगा, जो आपका जवाब होना चाहिए लैटिन भाषा। तो आप क्लास किए रहेंगे तो आपको ध्यान में रहेगा कि agriculture जो जो क्या कहते हैं लैटिन भाषा का शब्द है, तो आप लोग जब आंसर सही लगा सकते हैं। तो agriculture लैटिन भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है, दो शब्दों से मिलकर बना है। पहला है एग्री और दूसरा है कल्चर। एग्री का अर्थ होता है, एग्री अर्थात मृदा, सॉइल से इसका तात्पर्य, वहीं कल्चर का अर्थ होता है कृषि, कल्टीवेशन से। तो यानी कि agriculture जो है, जो लैटिन भाषा का शब्द है, यह दो शब्दों से मिलकर बना है, एग्री तथा कल्चर। जहाँ पर एग्री का अर्थ होता है मृदा और वहीं पे कल्चर का अर्थ होता है कल्टीवेशन यानी कि कृषि। आगे देखते हैं हम लोग, यदि खाद्यान्नों का सुरक्षित संग्रह सुनिश्चित करना हो, यानी कि खाद्यान्नों का जो खाद्यान्न जो है उसको अगर सुरक्षित संग्रहित करना हो, उसको स्टॉक करना हो, स्टोर में रखना हो, तो कटाई के समय उनमें आर्द्रता का अंश कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए। सपोज that जैसे हम लोग गेहूं वगैरह को क्या कहते हैं संग्रहित करते हैं, तो कटाई के समय अगर उसको तुरंत बाद ही अगर संग्रहित कर रहे हैं तो उसमें जो आर्द्रता का जो अंश है जो फोर्टी परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर फोर्टी परसेंट से अधिक, फोर्टीन परसेंट से अधिक यानी कि चौदह प्रतिशत से अधिक आर्द्रता होती है तो फसल फिर खराब, आपका जो ये क्या कहते हैं जो संग्रहण है अनाज का वो खराब हो सकता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना होता है। आगे देखते हैं हम लोग, भारत में ऋतु आधारित प्रमुख फसलें एवं बुआई अवधि को पढ़ते हैं।
जय पहला कॉलम है हमारा फसल, दूसरा है प्रमुख फसलें, उसके बाद है बुआई अवधि और कटाई अवधि। तो पहला है रबी फसल, ये शीतकालीन फसल होती है। दोस्तों क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ देता है, जैसे पूछ देगा रबी फसल कौन से काल की फसल है, तो शीतकालीन फसल है, क्योंकि अभी हमने देखा है क्वेश्चन पूछे हुए जायद फसल, जायद फसल के बारे में पूछे हुए अभी किरण पब्लिकेशन का जो लोग सेट प्रैक्टिस कर रहे हो या फिर जो लोग लिए हैं उनको मिल जाएगा सेट प्रैक्टिस में ये क्वेश्चन पूछे हुए जायद फसल के बारे में पूछा गया है। तो इसीलिए मैं बता रही हूँ कि जो भी पॉइंट्स है, जो भी मैं पढ़ा रही हूँ एग्जामिनेशन के पॉइंट्स ऑफ व्यू से और खासकर टीचर एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है, तो हर एक पोर्शन आपके लिए इम्पॉर्टेंट है, तो इसलिए आप लोग हर एक पोर्शन को देखते हुए और पढ़ाई कीजिए। तो चलिए हम लोग अभी पढ़ रहे थे रबी फसल को जान रहे थे, ये शीतकालीन फसल होती है, इसकी प्रमुख फसलें क्या क्या है इसको जानते हैं। गेहूं, जौ, चना, मटर, सरसों, मसूर, राई तथा आलू जो है जो रबी फसल है। ध्यान रखिएगा, एग्जाम्पल भी दे देता है, फिर एग्जाम्पल पूछ भी देता है, तो एग्जाम्पल को ध्यान रखिएगा कि कौन कौन से फसल जो है जो रबी फसल में आते हैं, तो गेहूं, जौ, चना, मटर, सरसों, मसूर, राई तथा आलू जो जो इसकी प्रमुख फसल है रबी फसल की। बुआई अवधि, ज़्यादातर बुआई अवधि और कटाई अवधि से भी क्वेश्चन रहता है, तो ये बॉक्स हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। बुआई अवधि जो है जो रबी फसल की बुआई अवधि अक्टूबर से नवंबर के बीच में होती है, वहीं पे कटाई जो है मार्च से अप्रैल के बीच में होती है। यानी कि रबी शीतकालीन फसल है। अपने यहाँ शीतकालीन अगर देखी जाए, मैं भारत की बात करें तो अपने यहाँ शीतकाल कब होता है, अक्टूबर नवंबर में ठंडी आना शुरू होता है, तो वही हमारी बुआई अवधि है। इस तरीके से आप लोग ध्यान रख सकते हैं, कोरिलेट करके छोटे छोटे चीज़ों को कोरिलेट करेंगे अपने आप से, अपने आसपास से, तो आप लोगों को ध्यान रहेगा। तो जैसे अब देखिए, अब रबी फसल है और तो इसकी बुआई अवधि की बात की जा रही है और ये शीतकालीन फसल है, तो फिर शीतकालीन ध्यान रहेगा तो आप लोग को ध्यान में आ जाएगा कि ठंडा जो हमारे यहाँ शुरू कब होता है, अक्टूबर नवंबर में शुरू होता है। वही कटाई अवधि मार्च अप्रैल में, यानी कि ठंड फिर मार्च अप्रैल तक खत्म हो जाती है। तो अक्टूबर नवंबर से शुरू होगा रबी फसल की बुआई अवधि, वही कटाई इसकी जो जो मार्च अप्रैल में खत्म हो जाएगी। अब खरीफ फसल की बात की जाए, खरीफ फसल जो जो ग्रीष्मकालीन फसल के नाम से जाना जाता है, इसमें इसका मुख्य फसल चावल, ज्वार, बाजरा, मक्का, तिल, मूंगफली, उड़द, कपास, रोगी, रागी सॉरी रागी और सोयाबीन आदि है। तो इसकी क्या कहते हैं बुआई अवधि जो है, खरीफ फसल की बुआई अवधि जून जुलाई में होती है और इसकी कटाई अवधि अक्टूबर नवंबर में होती है। खरीफ फसल की जो बुआई अवधि है जो जून जुलाई में होती है और कटाई जो जो अक्टूबर नवंबर तक हो जाती है। अब जायद फसल को देखते हैं, शीत एवं ग्रीष्म के मध्य में आता है ये फसल। इसमें तरबूजा, खरबूजा, ककड़ी, खीरा, भिंडी आदि विभिन्न प्रकार की सब्जियों की खेती होती है।
इसकी बुआई अवधि मार्च अप्रैल में होती है और यह इसकी कटाई जो है जून जुलाई में हो जाती है। जायद फसल की बुआई अवधि जो है मार्च अप्रैल में और कटाई जो है जून जुलाई में हो जाती है। तो ध्यान रखिएगा इसको। तो ये बॉक्स इंपॉर्टेंट है, आप लोग पढ़िएगा अच्छे से। खासकर बुआई अवधि और कटाई अवधि को भी ध्यान रखना है। ऐसे तो ध्यान आपको हर चीज़ रखना होगा, इसकी प्रमुख फसलें कौन कौन है इसको भी ध्यान रखना होगा, क्योंकि क्वेश्चन वहाँ से भी पूछता है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। कृषि के युग पैदावार का क्या आशय है? विभिन्न फसलों में दो फसलें उगाना, इसको उग्म पैदावार कहते हैं। विभिन्न फसलों में, सॉरी, विभिन्न मौसमों में दो फसलें उगाना, यानी कि विभिन्न मौसम में दो फसल को उगाना है, युग्म पैदावार कहा जाता है। युग्म मतलब ऐसे भी जोड़ा होता है, तो इसीलिए विभिन्न फसलों को में दो फसलों का पैदा, फसलें उगाना। मिश्रित कृषि की प्रमुख विशेषता क्या है? मिश्रित कृषि, मिक्स्ड agriculture की प्रमुख विशेषता क्या है? तो पशुपालन और कृषि उत्पादन को एक साथ करना। मिश्रित कृषि का को देखा जाए तो मिश्रित कृषि की मुख्य विशेषता क्या है? तो इसमें पशुपालन और कृषि उत्पादन को एक साथ करना ही मिश्रित कृषि कहलाती है। भारत में संकार्य चालू जोतों का सबसे बड़ा औसत आकार किस राज्य में है? तो राजस्थान में। दक्षिणी भारत में उच्च कृषि उत्पादकता, हाई agriculture प्रोडक्टिविटी का क्षेत्र तमिलनाडु पर पाया जाता है, यानी कि उच्च कृषि उत्पादकता, वहाँ पर अधिक उत्पादकता होती है। भारत में रासायनिक उर्वरकों, केमिकल फर्टिलाइजर्स के दो सबसे बड़े उपभोक्ता कौन से हैं? तो उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र जो जो रासायनिक उर्वरकों के दो सबसे बड़े उपभोक्ता राज्य हैं। आगे देखते हैं हम लोग। पुनर्भरण योग्य भौम जल संसाधन में कौन सा राज्य सबसे संपन्न है? तो उत्तर प्रदेश। भारत में अनुबंध कृषि, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को लागू करने वाला प्रथम राज्य कौन सा है? पंजाब। गेहूं की अच्छी कृषि के लिए कौन सी भौगोलिक दशाएं आवश्यक है? मध्यम ताप और मध्यम वर्षा, यह आवश्यक है। चावल की कृषि के लिए 100 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा, 25 डिग्री से उच्च तापमान आदर्श जलवायु दशाएं मानी जाती है। यानी कि चावल की खेती के लिए जो वर्षा जो है जो 100 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होनी चाहिए और तापमान जो जो 25 डिग्री सेंटीग्रेड से उच्च तापमान आदर्श जलवायु की दशाएं मानी जाती है, यानी कि यह आदर्श है चावल की खेती के लिए।
कल्याण सोना किस फसल की किस्म है? गेहूं की। कल्याण सोला सोना किस फसल की किस्म है? तो गेहूं की। भारत की प्रमुख खाद्यान्न फसल कौन है? तो चावल। भारत की प्रमुख खाद्यान्न फसल चावल है। आगे देखते हैं हम लोग, भारत के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर किस फसल की कृषि होती है? तो धान की। यानी कि भारत का जो सर्वाधिक, पूरे भारत की बात की जा रही है तो भारत की सर्वाधिक क्षेत्र पर कौन से फसल का को उपजाया जाता है? तो धान, चावल की। मक्का मुख्यतः खरीफ की फसल है। मक्का जो जो मुख्यतः खरीफ की फसल है, परंतु इसकी वर्ष भर परंतु इसकी खेती जो जो वर्ष भर खरीफ, रबी तथा जायद तीनों फसल ऋतुओं में की जा सकती है। यानी कि मक्का जो है जो मुख्यतः खरीफ की फसल है और इस परंतु इसकी इसकी खेती जो जो वर्ष भर की जाती है, खरीफ, रबी तथा जायद तीनों फसल ऋतुओं में की जा सकती है इसकी खेती मक्का की। अगर क्वेश्चन पूछे कि मुख्यतः मक्का जो जो किसकी फसल है तो खरीफ की फसल है, लेकिन इसकी खेती तीनों में की जाती है, तीनों फसल। तो आगे देखते हैं हम लोग, भारत में चावल की खेती के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र किस राज्य में पाया जाता है? तो सबसे अधिक चावल जो है जो उत्तर प्रदेश में होता है, ध्यान रखिएगा। भारत के किस क्षेत्र को चावल का कटोरा कहा जाता है? क्षेत्र पूछ रहा है, तो कृष्णा कावेरी डेल्टा को चीनी चावल का कटोरा कहा जाता है। देखिए भारत में चावल की खेती के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र किस राज्य में पाया जाता है? तो उत्तर प्रदेश में। वहीं पे भारत के किस क्षेत्र को चावल का कटोरा कहा जाता है? तो कृष्णा गोदावरी क्षेत्र को चावल का कटोरा कहा जाता है। जया, पद्मा, पूसा, सुगंधा। पांच, जमुना एवं कृष्णा किस फसल की उन्नत किस्में हैं? धान की है। धान की उन्नत किस्में, ये सब जो नाम है जो धान की है। ग्रीन गोल्ड किसकी किस्म है? चाय की। धान की फसल में किस जीव का प्रयोग जैव उर्वरक के रूप में किया जाता है? नील हरित शैवाल बीजीए की। मध्य प्रदेश के किस जिले को कपास की खेती के कारण सफ़ेद सोने का क्षेत्र कहा जाने लगा? ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट से पूछता है, सफ़ेद सोना का क्षेत्र क्यों कहा जाता है? तो कपास की खेती के लिए सफ़ेद सोना का क्षेत्र कहा जाता है। सब और यह मध्य प्रदेश के किस जिले को कपास की खेती के कारण सफ़ेद सोना का क्षेत्र कहा जाने लगा? तो खरगोन जिला, खरगोन जिला को। भारत के किस राज्य को शक्कर का कटोरा यानी कि चीनी का कटोरा किसको कहा गया? उत्तर प्रदेश को। ध्यान रखिएगा, बाउल ऑफ शुगर यानी कि चीनी का कटोरा किस राज्य को कहा गया? तो उत्तर प्रदेश को कहा गया है। ध्यान रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चावल का कटोरा कहा गया है कृष्णा गोदावरी डेल्टा को, कृष्णा गोदावरी डेल्टा को चावल का कटोरा कहा गया। इंपॉर्टेंट पॉइंट से ध्यान रखिएगा आप लोग।
चावल का कटोरा कृष्णा गोदावरी डेल्टा को और वहीं पे चीनी का कटोरा तो उत्तर प्रदेश को। अब आगे देखते हैं, भारत की सभी फसलों में से गन्ने की फसलें के अंतर्गत उसके शुद्ध सकल कृषि क्षेत्र के सिंचित क्षेत्र का प्रतिशत का प्रतिशत सर्वाधिक है। यानी कि कह रहा है कि भारत की सभी फसलों में से गन्ने की फसल के अंतर्गत उसके शुद्ध सकल कृषि क्षेत्र सिंचित क्षेत्रों की प्रतिशत सर्वाधिक है। आगे हम लोग पढ़ते हैं, करनाल बंट गेहूं का एक कवक जनित रोग है जो टिटेलिटा इंडिका नामक कवक से होता है। टिटेलिटा लिटिया टीटे टीले टीलिया, सॉरी इसका नाम है, फिर से एक बार इस लाइन को पढ़ते हैं। करनाल बंट गेहूं का एक कवक जनित रोग है जो टीलेटीलिया इंडिका इंडिका नामक कवक से होता है। तो दोस्तों इस तरीके से आज की क्लास को यहीं पे समाप्त करती हूँ। इससे रिलेटेड और भी क्लासेस मैं प्रोवाइड करवाऊंगी क्योंकि इसमें और सारे बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिसको देखना है, तो क्लासेस लंबी हो जाएगी, तो लंबी क्लासेस होगी तो आप लोग भी बोरियत फील करेंगे, इसीलिए क्लासेस मैं छोटा-छोटा प्रोवाइड करवाती हूँ ताकि आप लोग अच्छे से क्लास कीजिए और आप लोगों के ऊपर ज़्यादा बर्डन नहीं हो, बर्डन लेकर पढ़ाई नहीं हो पाता, इसीलिए मैं छोटा-छोटा क्लासेस प्रोवाइड करवाते रहती हूँ आप लोगों के सामने। तो आज का क्लास मैं यहीं पर समाप्त करूँगी। नेक्स्ट इसमें कृषि से रिलेटेड और भी पॉइंट्स है, इसको मैं नेक्स्ट क्लास में और करवाऊंगी। तो दोस्तों मैं उम्मीद करती हूँ कि आज के क्लास से आप लोग को बेनिफिट होगा और आप लोग समझने की कोशिश कीजिएगा। मैं फिर से एक बार रिपीट कर देती हूँ, ये पॉइंट्स जो है, जो बॉक्स है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इसको ध्यान से देखिए और पढ़ने की कोशिश कीजिए, समझने की कोशिश कीजिए, समझ आ जाएगा। भारत में ऋतु आधारित प्रमुख फसलें फसलें एवं बुआई अवधि, बुआई और कटाई अवधि जो है इसकी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इसको पढ़िए, कौन से फसल में की प्रमुख फसलें कौन सी और इसकी बुआई अवधि और कटाई अवधि कौन सी, इसको ध्यान रखिए क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछता है। मैं देखी हूँ एक दो से एक दो सेट में साफ साफ क्वेश्चन यहाँ से पूछे हुए, तो मे बी एग्जामिनेशन में पूछ भी सकता है, नहीं भी पूछ सकता है, तो क्या पूछेगा इसकी तो कोई संभावना नहीं है, बट अगर हमारे सिलेबस में तो हमको पढ़ना है, तो इसलिए हम लोग इसको पढ़ रहे हैं। आप लोग इसको ध्यान से देखिए और समझने की कोशिश कीजिए, बहुत टफ नहीं है, आप लोग देखिएगा एक दो बार में समझ में आ ही जाएगा, अच्छे से आ जाएगा। तो दोस्तों जिसने अभी तक हमारे YouTube channel AV Academy को सब्सक्राइब नहीं किया, उन लोग हमारे YouTube channel AV Academy को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि उन वो लोग भी इस ये क्लास कर सके। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की क्लास से आपको बेनिफिट मिला होगा। Thanks for watching my video.